Hello friends, subscribe to our channel and press the bell icon to never miss any updates.
अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 है, a player through throws a player throws a ball upward with an initial speed of 29.4 metre per second. मतलब एक बॉल को अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो किया जा रहा है। मान लेते हैं ये ग्राउंड है, इस ग्राउंड से एक बॉल को ऊपर की तरफ थ्रो किया जा रहा है विथ स्पीड आपको बोल रखा है यू की वैल्यू है 29.4 मीटर पर सेकेंड। तो ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, टॉप मोस्ट पॉइंट पे जाने के बाद क्या हो जाएगा, इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। आप भी जानते हैं ये बात। और वेलोसिटी जीरो होने के बाद ये वापस लौट जाएगा, ये वापस लौट जाएगा। जितनी स्पीड से फेंका गया है उतनी स्पीड से ये टकराएगा, और कितनी स्पीड से टकराएगा, 29.4 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो टॉप मोस्ट पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो। तो ध्यान दो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है number A, what is the direction of acceleration during the upward motion of the ball. Obvious सी बात है कि चाहे बॉडी ऊपर जाए चाहे बॉडी नीचे आए, भैया एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो नीचे ही होगा। हैं? बॉडी ऊपर भी होगे तब भी अर्थ आप पर, बॉडी पर फोर्स नीचे ही लगाएगी, और बॉडी अगर नीचे आ रही है तब भी अर्थ बॉडी पर फोर्स नीचे ही लगा रही है। दोनों ही केस में फोर्स का डायरेक्शन नीचे ही है, तो एक्सेलरेशन का डायरेक्शन भी नीचे ही होगा। मतलब ऊपर जाने में भी ग्रेविटी ऊपर, नीचे, और नीचे आने में भी ग्रेविटी नीचे, मतलब दोनों मोशन में ग्रेविटी का डायरेक्शन नीचे ही होगा जी, नीचे। तभी तो इस ग्रेविटी की वजह से स्पीड घटी और फिर इसी ग्रेविटी की वजह से स्पीड बढ़ती है, तभी तो बढ़ता है। खैर, तो वो हो गया नीचे डायरेक्शन हो गया। What are the velocity and acceleration of the ball at the highest point of its motion. Highest point पर वेलोसिटी तो जीरो मैंने लिख ही दिया है, और एक्सेलरेशन कितना है, जी। आज भी जी, जी थोड़ी जीरो हुआ है, उसी जी की वजह से ही तो नीचे आएगा वापस। जी मतलब एक्सेलरेशन है तो फोर्स लगा एम इंटू जी, और उस एम जी की वजह से फोर्स लगा तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती चली जाती है। मतलब एक्सेलरेशन आप, वेलोसिटी आपका जीरो हो गया, लेकिन टॉप मोस्ट पॉइंट पर एक्सेलरेशन जी होगा, एक्सेलरेशन जीरो थोड़ी होगा, है ना भाई। नंबर सी देखो, चूज द एक्स बराबर जीरो मीटर एंड टी बराबर zero to be the location and time of the ball at its highest point. मतलब हाईएस्ट पॉइंट पे एक्स बराबर जीरो मान लेना है। जनरली हम कहाँ मानते हैं, जहां से बॉडी को फेंका जाता है उसी को एक्स बराबर जीरो मानते हैं, लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है कि एक्स बराबर जीरो आप टॉप मोस्ट पॉइंट पे मानो और समय भी आप वहीं पे मानो। तो To be the location and time of the ball at its highest point, vertically downward direction to be positive direction of x axis. मतलब x, x axis का नीचे पॉजिटिव डायरेक्शन मानना है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है give the sign of the position, velocity, acceleration of the ball during its upward and downward, downward motion. किसका किसका साइन? पोजीशन का, वेलोसिटी का, एक्सेलरेशन, तीनों का। तो ध्यान दो, क्वेश्चन में जैसा आपसे बोला है कि नीचे वाले डायरेक्शन को क्या मानना है, एक्स एक्सिस मानना है। नीचे वाले डायरेक्शन को एक्स एक्सिस मानना है और पॉजिटिव एक्स एक्सिस मानना है, और ओरिजिन आपको ऊपर टॉप मोस्ट पॉइंट पे मानना है। तो इसका मतलब ये ध्यान दो, ये हाइट सबसे पहले निकाल दो। हाइट का फॉर्मूला क्या है? हाइट बराबर यू स्क्वायर अपॉन में टू जी होता है। यू स्क्वायर अपॉन में टू जी होता है, तो यू की वैल्यू कितनी है भाई? 29.4 इंटू में कितना हो जाएगा? 29.4 अपॉन में टू इंटू जी की वैल्यू कितनी है? 9.8। ठीक है, तो कितना हो गया? 3 टाइम्स ये चला जाएगा, 3 से चला जाएगा, और इसकी जब वैल्यू सॉल्व करेंगे 3 चौक कितना हो गया, 2 से डिवाइड मार दो, 2 से मारो, 2 2 4 जा 8, ये 7 हो जाएगा, इंटू में कितना हो गया 3। तो ये जो हाइट आ गई, मैक्सिमम हाइट आ गई पार्टिकल की, वो कितना, तीन सत्ते इक्कीस, दो, तीन चौक बारह, दो चौदह, एक और ये हो गया 4, और 44.1 मीटर, ये मैक्सिमम हाइट आ गई। अगर आप इसको x बराबर 0 मानोगे, अगर आप इसको x बराबर 0 मानोगे तो ये तो x बराबर 0 हो गया हाईएस्ट पॉइंट, लेकिन जहां से फेंका गया था उसका पोजीशन कितना हो जाएगा, उसका पोजीशन x बराबर कितना हो जाएगा, 44.1 मीटर, है ना। और जब जहां पे जाकर टकराया है वो भी पोजीशन 44.1 मीटर, वो भी प्लस में, क्योंकि नीचे वाले डायरेक्शन को प्लस मानना है। अच्छा, नीचे वाले डायरेक्शन प्लस मान के मैंने पोजीशन तो बता दिया टॉप मोस्ट पॉइंट का और जहां से फेंका गया जहां टकराया। दूसरी चीज, एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी होगी, एक्सेलरेशन की वैल्यू नीचे वाले डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हुए एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्सेलरेशन ए बराबर प्लस में जी, प्लस में जी मतलब अगर 10 मानना है तो 10 मान लो, 9.8 मानना है तो 9.8 मान लो, एग्जैक्ट तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। दूसरी चीज वेलोसिटी, अगर तुम ध्यान से देखो तो फेंकते समय वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी, अगर इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी की बात करें तो u की वैल्यू कितनी हो जाएगी, u बराबर आपका हो जाएगा 29.4 मीटर पर सेकंड। नीचे का डायरेक्शन पॉजिटिव है तो ऊपर का डायरेक्शन निगेटिव हो जाएगा, माइनस में 29.4 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। और फाइनल वेलोसिटी लड़ते वक्त प्लस में 29.4 मीटर पर सेकंड हो जाएगा, लड़ते वक्त नीचे है डायरेक्शन। बस जैसा कर रहा है वैसा करना है, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है। तो आते वक्त भी ग्रेविटी नीचे है, जाते वक्त भी ग्रेविटी नीचे है, तो ग्रेविटी हमेशा पॉजिटिव ही बना रहेगा। अगर आप असाइन कर रहे हैं ऊपर x बराबर 0 मान रहे हैं, इफ यू सपोज x बराबर 0, your coordinate is 0 at this point, तो आपका ये सब वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, ये तो वैल्यू आ गया।
और कुछ पूछा हुआ है इसमें? हाँ, to what height does the ball rise and after how long does the ball return to the player hand. कितने टाइम में प्लेयर के हाथ में आ जाएगा, मतलब ये टाइम ऑफ फ्लाइट पूछा हुआ है। टाइम ऑफ फ्लाइट पूछा हुआ है तो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए आप क्या लगा दिए, टी बराबर, टी बराबर सीधा सीधा टू यू अपॉन में जी लगा दो यार। टू यू की वैल्यू ट्वेंटी नाइन पॉइंट कितना है, फोर है, और जी की वैल्यू कितनी है, नाइन पॉइंट एट है, और ये तीन बार में जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, मतलब सिक्स सेकंड में ये प्लेयर के हैंड में आएगा। तो कहने का मतलब तीन सेकंड में ऊपर जाएगा और तीन सेकंड में नीचे आएगा, है ना। Time of ascending is equal to the time of descending, जितने टाइम में वो ऊपर जाता है उतने टाइम में नीचे आता है। इसका मतलब ये टोटल टाइम का आधा टाइम ऊपर जाने में लगा और आधा टाइम नीचे आने में लगा, टोटल टाइम कितना हो गया, सिक्स सेकंड आपका हो गया। तो ये कंप्लीट हो गया।